हेलो स्टूडेंट, ये वीडियो इस बार बारहवीं के परीक्षा में सम्मिलित हो रहे बच्चों को ध्यान में रख करके बनाई गई है। सबसे पहले आपको आपके परीक्षा के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आपकी परीक्षा एक तारीख से शुरू हो रही है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप O M R sheet, copy और अटेंडेंस शीट को किस तरह से सही सही तरीके से भरे ताकि आपका रिजल्ट पेंडिंग होने से बच जाए और परीक्षा हॉल में आपको किसी तरह की कोई दिक्कत न आए। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। परीक्षा शुरू होने के बाद आपको सबसे पहले 24 पेज की copy और ओएमआर सीट दी जाएगी। आपको क्वेश्चन मिलने से पहले ही आपके पास copy और ओएमआर सीट दे दी जाएगी। ये ओएमआर सीट का प्रारूप है, आप लोग देख रहे होंगे। ये एक ओएमआर सीट का प्रारूप है। इसमें 100 प्रश्नों के लिए गोल खाने बने हुए हैं। तो चलिए हम शुरू से देखते हैं इसमें क्या-क्या होता है। सबसे पहले ओएमआर संख्या ऊपर में लिखा होता है। इस ओएमआर संख्या का उपयोग, इस ओएमआर संख्या का उपयोग अटेंडेंस शीट भरने में होता है। याद रखिएगा, यहाँ ऊपर में ओएमआर संख्या लिखा हुआ है, इसका उपयोग अटेंडेंस शीट में होता है। उसके नीचे आपका नाम लिखा हुआ है, वो ऑलरेडी ओएमआर सीट पर लिखा हुआ होगा। बीएसईबी यूनिक आईडी वो लिखा होगा, आपका रोल कोड रोल नंबर लिखा होगा, विषय कोड लिखा होगा, विषय का नाम लिखा होगा, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर सूचीकरण संख्या लिखा होगा, आप किस संकाय में है यानी कि आपका सब्जेक्ट साइंस है, आर्ट्स है, किसमें है वो लिखा होगा, और परीक्षा की तिथि ये लिखी होगी, और इस जगह पे आपका फोटो लगा होगा। तो इन सारे चीज़ों को आप मिला लेंगे, इन सारे चीज़ों को आप मिला लेंगे कि ये आपका सही है अथवा नहीं। यदि नहीं होगा तो आप अपने रूम में उपस्थित वीक्षक को बता देंगे कि ये मेरा नहीं है या इसमें गलत है, तो आपको दूसरा ओएमआर सीट दिया जाएगा।
अब इसमें सबसे पहला करना क्या है, देखिए यहाँ पर है परीक्षार्थी का पूर्ण हस्ताक्षर। इसमें आप लोग अपना पूरा हस्ताक्षर रनिंग हैंड में, कैपिटल में नहीं लिखना है, एकदम रनिंग हैंड में जैसे नाम लिखते हैं उस तरह से उसमें फुल सिग्नेचर करना है। ऊपर वाले में ध्यान रखिएगा, ऊपर वाले में नाम लिखना है, नीचे वाले में नहीं लिखना है। नीचे वाले में आपके रूम में जो वीक्षक होंगे उनका सिग्नेचर होगा। उसके नीचे यहाँ पर मुहर लगा होगा सेंटर का, जैसे इसमें लगा हुआ है उसी तरह से सेंटर का मुहर लगा होगा, और यदि नहीं लगा होगा तो आप अपने वीक्षक से कह करके उस पर मुहर लगवा लेंगे। अब चलिए इधर देखते हैं, आठ नंबर तक आपका भरा हुआ होगा। नौ नंबर में है प्रश्न पत्र क्रमांक लिखें। प्रश्न पत्र क्रमांक दस अंकों का होता है। प्रश्न पत्र के साइड में लिखा होगा प्रश्न पत्र क्रमांक। जब आपको क्वेश्चन मिलेगा तो क्वेश्चन पर दो चीजें लिखी होती है, ध्यान देखिएगा, क्वेश्चन पर तीन चीजें मिल जाएँगी आपको। एक सब्जेक्ट कोड मिल जाएगा, जैसे यहाँ लिखा हुआ 117, तो आपके क्वेश्चन पर भी मिल जाएगा 117 लिखा हुआ विषय कोड। उसके अलावा आपको प्रश्न पत्र क्रमांक वो मिल जाएगा और प्रश्न पत्र सेट का कोड वो मिल जाएगा। तो तीन चीज आपको मिल जाएगी। तो प्रश्न पत्र क्रमांक जो 10 अंकों का होगा उसको हम लोग इसमें लिख देंगे। इसमें जनरली विषय कोड होता है, उसके बाद जो क्वेश्चन का नंबर है वो आएगा। तो वो 10 अंकों का पूरा का पूरा जो प्रश्न पत्र क्रमांक है उसको हम लोग लिख देंगे। उसके बाद 10 नंबर में है परीक्षा केंद्र का नाम। क्या है? परीक्षा केंद्र का नाम। आप जिस जगह पर परीक्षा दे रहे हैं उस जगह का नाम, आपके परीक्षा का सेंटर क्या नाम क्या है उसको यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद आते हैं 11 नंबर में। बहुत सारे विद्यार्थी इस चीज को नहीं देखते हैं, इस 11 नंबर को बहुत सारे का छूट जाता है। यहाँ क्वेश्चन का सेट जो है उसका कोड लिखना होता है, आपके क्वेश्चन का सेट कौन सा है। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि यदि आपके क्वेश्चन का सेट ए है तो इस खाने में ए लिखना है और ए को रंगना भी है। ये दोनों चीज आप लोगों को करना है। और इसके बाद हम लोग आते हैं अगले में। इसके बाद क्या है कि ये एक से लेकर के 100 तक का खाना है। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि आपको यदि आप साइंस में है, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में, तब, और यदि बिना प्रैक्टिकल वाले में है तब आपको हर एक सवाल का दुगुना सवाल है। जैसे यदि 35 सवाल बनाना है तो उसके लिए 70 सवाल दिए हुए हैं, और यदि 50 सवाल बनाना है ऑब्जेक्टिव तो उसके लिए आपको 100 सवाल दिए हुए हैं। तो ये जरूरी नहीं है कि 100 दिया हुआ है तो 100 ही बनाए, 50 दिया हुआ, 70 दिया हुआ है तो 70 भी बनाना है। आपको उसका आधा ही बनाना है। और उसमें ध्यान रखिएगा कि आपका गिनती ऊपर से होगा। आप ऊपर से जो 50 बनाए हैं वही गिनती होगा। भले आप यहाँ से यहाँ छोड़ दिए तो आगे बढ़ जाएगा, लेकिन ऊपर से गिन करके 50 सवाल ही आपके मान्य होंगे। यदि आप 100 भी 100 के 100 बना दिए फिर भी मशीन आपका ऊपर से 50 ही गिनती करेगा। तो इसलिए ध्यान से भले ही एक से लेकर 100 तक के सवाल में से बनाए, लेकिन केवल 50 ही सवाल बनाने हैं। इससे आपका समय भी बचेगा और सही होने की संभावना भी रहेगी। तो इस OMR sheet में इतना ही भरना है। इसके बाद हम लोग आते हैं copy पर। copy पर क्या है वो देखिए। copy को हम और छोटा करते हैं। यहाँ देखिए, copy तीन भागों में रहती है। आपकी copy तीन भागों में बटी होती है। हम लाइन दे देते हैं, एक भाग, दो भाग और तीन भाग। एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर, ये तीन भाग में आपकी copy बटी हुई है। तो आपकी copy तीन भाग में बटी हुई है। तो अब इस तीनों भाग में क्या है आपको देखना है। सबसे पहला भाग जो ये है, copy का सबसे पहला भाग ये है, इसमें आपको क्या करना है, इसमें भी आपका सारा डाटा दिया हुआ है, नाम, फोटो, सब्जेक्ट कोड सारा कुछ दिया हुआ रहेगा। एक से लेके यहाँ आठ नौ तक आपको कुछ नहीं भरना है। आपको दस नंबर में आपका जो प्रश्न पत्र का सेट है वो भरना है। A B C D E F जो भी है सेट है उसको रंग देना है और इसमें भी प्रश्न पत्र क्रमांक लिख देना है। आपका जो क्वेश्चन है उसका जो नंबर है दस अंकों का वो लिख देना है। उसके बाद नीचे बारह नंबर में कैपिटल लेटर में अपना नाम लिखना है। बारह नंबर में कैपिटल लेटर में अपना नाम लिखना है, किस सब्जेक्ट का परीक्षा है वो लिखना है और फिर रनिंग हैंड में हस्ताक्षर करना है। याद रखिए, केवल आपको प्रश्न पत्र का सेट, क्वेश्चन का नंबर, अपना नाम कैपिटल में, विषय का नाम और सिग्नेचर, पहले वाले कॉलम में ये करना है। अब हम लोग आते हैं दूसरे वाले कॉलम में। दूसरा कॉलम में आपको कुछ नहीं करना है, इसको नहीं भरना है। ध्यान रखिएगा, बहुत सारे लोग इसमें भी भर देते हैं, मूल्यांकन केंद्र का नाम सब रहता है उसको भर देते हैं, तो ये गलती आप लोग नहीं कीजिएगा, यहाँ आपको नहीं भरना है, क्योंकि ये पोर्शन जो है, ये पोर्शन जहाँ आपकी कॉपी चेक होगी उस जगह पर भरा जाएगा, इसलिए बीच वाले को एकदम से नहीं छूना है। इसके बाद आते हैं तीसरे पोर्शन में। तीसरे पोर्शन में आपको लिखने के लिए क्या है, ऊपर में विषय का नाम लिखना है और उसके नीचे उत्तर देने का माध्यम लिखना है, यानी कि हिंदी देवनागरी में दे रहे हैं या अंग्रेजी रोमन में दे रहे हैं, ये लिखना है। और आपका क्वेश्चन का कोड क्या है वो लिखना है, और यहाँ क्या लेखक उपलब्ध कराया गया है, यदि हाँ यानी कि आपके जगह पर कोई दूसरा लिख रहा है, नहीं तो जनरली हम लोगों के यहाँ ये नहीं ही होता है। तो यहाँ इस कॉपी में ये आपके 24 पन्ने की कॉपी होगी, इसमें इतना ही चीज़ भरना है। तो ध्यान रखिएगा, केवल सबसे लास्ट पोर्शन और सबसे फर्स्ट पोर्शन इसी दोनों में भरना है, बीच वाले पोर्शन में कुछ नहीं भरना है। इसके बाद आपका जो अटेंडेंस शीट होगा, आपको दो तरह के अटेंडेंस शीट दिए जाएंगे। इस अटेंडेंस शीट को जिसमें आपका फोटो होगा और एक लंबा सा अटेंडेंस शीट होगा, उसमें उस अटेंडेंस शीट को कहते हैं ए। अटेंडेंस शीट ए यहाँ लिखा हुआ है, अटेंडेंस शीट ए। इसमें क्या होगा, यहाँ आपका फोटो होगा और यहाँ सारा डिटेल होगा। इसमें क्या भरना है वो देखिए, इसमें आपको भरना है यहाँ पर, यहाँ पर आप परीक्षा दे रहे हैं तो आप अपने कॉलम में उपस्थित को रंग देंगे और यहाँ पर सिग्नेचर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है क्वेश्चन का नंबर जो 10 अंकों का है वो आप भर करके इसको रंग देंगे, वो आप भर करके यहाँ पर रंग देंगे। ठीक, तो वो भर करके क्वेश्चन का नंबर आप वहाँ पर डाल देंगे और उपस्थित लिख देंगे और यहाँ पर सिग्नेचर कर देंगे। यहाँ ध्यान रखिएगा, सब में नहीं भरना है, इस चीज को ध्यान में रखिएगा कि अलग-अलग दिन अलग-अलग विषय का है तो अलग-अलग दिन अलग-अलग भरना है। जैसे यहाँ हिंदी है, इंग्लिश है, हिस्ट्री है, म्यूजिक है, और होम साइंस है। तो जिसका जो सब्जेक्ट होगा उस दिन वही भरना है। इसके अलावे कुछ खाली भी होते हैं तो वो आपको नहीं भरना है। जैसे यह खाली है, यह खाली है, यहाँ कोई सब्जेक्ट नहीं दिया हुआ है तो वो आपका नहीं है, वो उसको नहीं भरना है। जहाँ जहाँ आपके सब्जेक्ट का नाम लिखा हुआ है केवल उसी को भरना है। ये एक अटेंडेंस शीट हो गया। दूसरा अटेंडेंस शीट आएगा इस तरह का, ये इस तरह का लंबा होगा, इस तरह का। इसमें भी दो पार्ट होंगे। इस अटेंडेंस शीट में भी दो पार्ट है, एक पार्ट और दो पार्ट। तो हम दोनों पार्ट को देखेंगे अलग-अलग। बड़ा करते हैं। इस पार्ट में देखिए क्या लिखना है। यहाँ पर ओ एम आर नंबर लिखना है। यहाँ देखिए, यहाँ सबसे पहले है परीक्षा का डेट और डेट के बाद है सब्जेक्ट का नाम दिया हुआ है। यहाँ ओ एम आर नंबर जो था, जो आपका जिस पर आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाएंगे उसका जो ओ एम आर नंबर था वो ओ एम आर नंबर लिखना है। यहाँ उत्तर पुस्तिका संख्या, आपको जो 24 पेज का copy मिलेगा उस copy पर जो नंबर होगा वो नंबर यहाँ लिखना है। प्रत्येक दिन अलग-अलग होगा। और यहाँ पर आपको अपना दस्तखत करना है। तो पहले वाले पार्ट में तीन चीज़ लिखना है, ओ एम आर का नंबर लिखना है, उत्तर पुस्तिका का नंबर लिखना है और परीक्षार्थी का हस्ताक्षर, आपको अपना हस्ताक्षर करना है। उसके बाद यहाँ वीक्षक जो है आपके रूम में जो गार्ड होंगे वो अपना साइन करेंगे। उसके बाद हम जाएंगे इसके दूसरे पार्ट में, उसके जस्ट सामने, उसी कॉलम के सामने यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन का सेट होगा, जो कोड होगा वो कोड भरना है। यदि ए कोड है तो ए कोड दिए, ए में घेर दिए और यहाँ पर अपना साइन कर देना है। साइन करना नहीं भूलना है, साइन भूल जाएंगे तो आपका रिजल्ट पेंडिंग हो सकता है। और यहाँ पर उपस्थित भराएगा और यहाँ वीक्षक जो है वो साइन करेंगे। तो इतना काम इसमें है। इसके बाद ये इधर से लिखना है, ये copy है जिसमें आपको लिखना है आपका आंसर, तो यहाँ से ये आंसर लिखना शुरू करना है। इसके बाद ये copy का पीछे वाला है, एक बार निर्देश को पढ़ लेंगे कि कैसे भरना है गोला को। तो इन सब चीज़ों को copy जैसे ही मोटा वाला कूट उल्टाएंगे तो ये आएगा, तो इसमें आपको कुछ नहीं भरना है। ये जब आपकी copy चेक होगी तो वो आपका नंबर भरा जाएगा। ठीक, तो यहाँ ये निर्देश है कैसे भरना है। तो वो ऑब्जेक्टिव का जो गोला है उसको कैसे भरना है, जैसे यही गोला है तो इसको गोला को पूरा भरना होता है, गोला से बाहर नहीं निकले और आराम से गोला को भरना है। और गोला को भरने के लिए केवल काला या नीला बॉल पेन ही यूज करना है, इसके अलावे कोई दूसरा कलर का कलम यूज नहीं करना है।
और अटेंडेंस शीट को ध्यान से भरना है। यही अटेंडेंस शीट आपके रिजल्ट को पेंडिंग करवा सकता है। और ओएमआर शीट पर जो डाटा है उसको भी सही से भरना है। ओएमआर शीट को मोड़ना नहीं है, क्योंकि यहाँ बार कोडिंग होते हैं ओएमआर शीट पर। तो ये ओएमआर शीट या copy पर देखिए, ये copy का नंबर है, ये जो है यहाँ copy का ये नंबर है, ये copy का नंबर वहाँ लिखना होता है अटेंडेंस शीट पर। और ये ओएमआर शीट का नंबर यहाँ है, ये जो आपको शुरू में बताए थे, ये ओएमआर का नंबर और copy का नंबर ये अटेंडेंस शीट पर जो बी टाइप है उस पर लिखना होता है। तो आप क्या-क्या याद रखेंगे, अटेंडेंस शीट ए पर क्वेश्चन का नंबर और सिग्नेचर ये भरना है, अपने विषय में ही भरना है, कहीं दूसरी जगह नहीं भरना है। दूसरा, अटेंडेंस शीट बी पर ओएमआर नंबर और जो 24 पेज का बुकलेट मिलेगा उसका नंबर और साइन करना है। अटेंडेंस शीट बी के दूसरे साइड में क्वेश्चन का सेट कौन सा है वो भरना है और सिग्नेचर करना है। इतना चीज अटेंडेंस। उसके बाद ओएमआर शीट पर अपना हस्ताक्षर करना है, सेंटर का कोड लिखना है, सेंटर का नाम लिखना है और क्वेश्चन का जो नंबर है वो लिखना है और क्वेश्चन का जो कोड है नीचे में वो भरना नहीं भूलेंगे। धन्यवाद। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।